हालो एवरिवन, वेलकम बेक हम लीडीज ना चाहे वर्किंग हूँ या नॉन वर्किंग ये घर की कामना हम सभी को करने पड़ते हैं एक भी दिन की छुट्टी ना हमें इतनी भारी पड़ जाती है कि हमारे कामना डबल हो जाते हैं अब आप मेरे ही घर की आला देख लिजे गई थी कुछ दिनों के लिए मम्मी के आ और जब वापस आई होना तो घर का आल कुछ इस तरह से है आप लोग रिलेट कर ही सकते हैं कोई भी चीज अपनी जगा पर मिल ही नहीं सकती आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझे भी बताईएगा कि आप लोग के साथ में भी सेम यही सिचेशन होती है समझ में ही नहीं आ रहा कि काम कहां से शुरू करो बट एनिवेस दिस इस दा पार्ट आफ लाइफ सबसे पहले की पेट पूजा बनाया सबसे पहले मैंगो शेक यह सारे फूट कंटेनर्स जो मेरे पीछे इन्होंने खाना मंगाया होगा अपनी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोग को बता देती हूँ अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो मैं यहाँ पर बनाती हूँ अगर आप मेरे चैनल से बहुत कुछ पॉजिटिव मिलने वाला है बट उस पॉजिटिव एनर्जी को लेने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना ही पड़ेगा और आप मेरी एनर्जी को पॉजिटिव बनाये रखने के लिए बस एक छोटा सा कमेंट मेरी ने एक छोटी सी हैबिट ये डेवलप हो गई है कि जब भी मेरे काउंटर टॉप पे चीजे बाहर होती है तो मैं उन्हें कैबनेट में रखने से पहले उनको एक बार वाइब जरूर करती हो चाहे वो छोटे से छोटा कोई भी कंटेनर हो या फिर मिक्सी इवन कुछ भी जूभी काउंटर टॉप पे होगा ना उस पर एक बार वाइब करके तब ही मैं उसको उसकी कैबनेट में सही जगा पर प्लेस करती हो हमारे किचिन तब ही फंक्शनल होगी जब हमारी किचिन कैबनेट्स और्गनाइजड होगी और किचिन कैबनेट्स को टाइम टू टाइम और्गनाइज करते रहना सही तरीके से चीजों को प्लेस करना बहुत जरूरी है अपनी नीड की अकॉर्डिंग जब हम अपनी kitchen को proper तरीके से clean करते हैं तो no doubt हमें daily जो हम time लगाते हैं अपनी kitchen की cleaning में उससे हमें थोड़ा सा कहीं ज़ादा time लगता है बट यह हमारा थोड़ा सा effort, definitely हमारी जो daily की task होते हैं जब हम daily अपनी kitchen को clean करके निकलते हैं उसमें हमारी process को fast करने में बहुत ज़ादा helpful होता है अभी मुझे काफी time लगने वाला है kitchen की cleaning में तो मेरा दूद भी साथ की साथ boil हो जाएगा और जो भी containers खाली हैं जिनको भी refill करना है वो भी मैं अब इसी time पर साथ की साथ कर दूँगी ये मैं refill कर रही हूँ खान, देशी खान sugar के place पर एक बहुत ही अच्छा healthy option है देशी खान mostly सभी चीज़े अपनी place पर जा चुकी है और बस बाकी है ये plant इस plant की leaf भी गंदी हो रही थी और कुछ ना leaf yellowish भी हो चुकी है तो बस अब मैं इसे इसके पानी को चेंज कर दूँगी generally ये पानी मैं week में एक बार change कर देती हूँ बहुत बार अगर डिले हो जाता है तो 15 days भी हो जाते हैं और हाँ जब भी मैं इसमें पानी दुबारा भरती हूँ तो हमेशा आरो water ही fill करती हूँ अब साथ की साथ नजर पड़ी इस प्लांट पर तो ये भी बार बार चीक चीक कर मुझे बुला रहा था कि मुझे भी change कर दो मेरा water भी change कर दो ये टाइम है नून का और अब बारी है लंच की तो लंच में मैंने आज कुछ special कह दीचे बट बहुत ही frequently basis पर मैं इसे बनाती हूँ मेरे बच्चे बहुत prefer करते हैं इवन गर्मी में तो बहुत ही अच्छा option है healthy भी है और अच्छा है light है चलिए मैं आपको directly नहीं बताती हूँ आप लोग देख कर के बताईएगा कि क्या बनाया है मैंने ये बट अभी आप जो देखने वाले हैं उससे directly आप guess कर सकते हैं अब तो आप definitely guess कर ही लेंगे कि मैंने क्या बनाया है अगर आपने पहले गलत guess किया है तो भी मुझी comment box में बताईएगा और सही guess किया है तो भी मुझी comment box में जरूर बताईएगा फ्रिंट सी आप लोग का प्यार ही है जो मुझी वापस दुबारा से ना आप लोग की तरफ खीच करके लेकर के आया है और आशे करती हूँ आप लोग का ये प्यार मेरे साथ में इसी तरह से बना रह है इवन continuously subscribers भी gain हो रहे हैं बट जब आप लोग देखते हैं कि मैं अक्टिव नहीं हूँ तो दूसरे ही पल आप उसको मेरे चैनल को अंसब्सक्राइब भी कर रहे हैं ये सारी activities में notice कर रही थी तो इवन बहुत सारे subscribers जो मेरे से Instagram पर जुड़े हुए हैं वो लोग भी बार चीजे स्टार्ट करना YouTube पर बहुत जादा मुश्किल होता है बट फिर भी आप लोगों की प्यार नेना मुझे ये हिम्मत दी कि मैं दुबारा से अपने चैनल पर active हो गई हूँ definitely अब आपको निराश नहीं करूंगी हां बट आप से भी एक request है आप भी मुझे अपना प्य यार उसी तरह से दीजिएगा जैसे आप लोग पहले देते थे इवन वीडियो उसको जादा से जादा शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंट करिएगा क्योंकि जब आप अपना लाइक और कमेंट श्यो करते हैं तो तब ही मैं फील कर पाती हूँ कि आप लोग मुझ से connected ह चलिए जल्दी ही मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ में तल्दन बाबाई